फ्रेंड्स, फाइनली हमारे प्यारे भारत ने 23 अगस्त 2023 को इतिहास रच दिया है। भारत विश्व में पहला ऐसा देश बन गया है जो सफलतापूर्वक चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुँच गया है। तो फ्रेंड्स, आज हम सब बहुत गर्व महसूस कर रहे हैं कि हमारे प्यारे भारत ने यह कीर्तिमान हासिल किया है। तो फ्रेंड्स, आप सभी कमेंट बॉक्स में भारत माता की जय और जय हिंद जरूर लिखें। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के लिए Chandrayaan 3 से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इम्पॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मिशन Chandrayaan 3 को कब लॉन्च किया गया था? सही आंसर होगा ऑप्शन ए 14 जुलाई 2023। 14 जुलाई 2023 को मिशन Chandrayaan 3 को लॉन्च किया गया था, ये आपको याद रखना है। डिटेल में क्वेश्चन को समझते हैं। Chandrayaan 3 चाँद पर खोजबीन करने के लिए इसरो यानी कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन द्वारा तैयार किया गया तीसरा चंद्र मिशन है। इसमें Chandrayaan 2 के समान लैंडर और एक रोवर है, लेकिन इसमें ऑर्बिटर नहीं है, ये आपको याद रखना है। Chandrayaan 3 का लॉन्च सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से 14 जुलाई 2023 को भारतीय समय अनुसार दोपहर दो बज के पैंतीस मिनट पे हुआ था, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Chandrayaan 3 ने चंद्रमा की सतह पर कब लैंड किया है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए 23 अगस्त 2023। 23 अगस्त 2023 के दिन फ्रेंड Chandrayaan 3 ने चंद्रमा की सतह पर लैंड किया है। अगला क्वेश्चन, मिशन Chandrayaan 3 को कहां से लॉन्च किया गया है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से मिशन Chandrayaan 3 को लॉन्च किया गया है। डिटेल में समझते हैं। मिशन Chandrayaan 3 की लॉन्चिंग 14 जुलाई 2023 को दोपहर दो बज के पैंतीस मिनट पे हुई है। Chandrayaan 3 भारत का तीसरा चंद्रमा मिशन है और जुलाई 2019 के Chandrayaan 2 का अनुवर्ती है, जिसका उद्देश्य चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर एक रोवर को भेजना है। इस मिशन का उद्देश्य चंद्रमा की संरचना को बेहतर ढंग से समझना है। ये सभी पॉइंट आप एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। अगला क्वेश्चन, मिशन Chandrayaan 3 के सफल लैंडिंग के बाद भारत चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुँचने वाला कौन सा देश बन गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए पहला। आप सभी को याद रखना है फ्रेंड्स, जो भारत है चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुँचने वाला पहला देश बन गया है। भारत ने इतिहास रच दिया है। अगला क्वेश्चन, Chandrayaan 3 को कहां पर लैंड करना है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर। याद रखना है, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर Chandrayaan 3 को लैंड करना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, chandrayaan 3 को किस रॉकेट से लॉन्च किया गया है? सही आंसर होगा option C L V M three M four. L V M three M four इस रॉकेट से लॉन्च किया गया है Chandrayaan 3 को। Chandrayaan 3 को L V M three M four rocket से लॉन्च किया गया है। इसे पहले G S L V M K three के नाम से जाना जाता था। और अगर हम बात करें L V M three M four की तो इसका फुल फॉर्म आपको बता देता हूँ। एल वी एम थ्री का फुल फॉर्म होता है लॉन्च व्हीकल मार्क 3 और इसका जो पुराना नाम था G S L V M K three, इसका फुल फॉर्म है geosynchronous satellite launch vehicle mark three, या बोल सकते हो शॉर्ट में G S L V M K three. अगला क्वेश्चन एग्जाम के लिए डबल स्टार मार्क कर लीजिए। Chandrayaan 3 मिशन का नेतृत्व किसने किया है? सही आंसर है option B C Ritu Karidhal. C Ritu Karidhal Chandrayaan 3 mission का इन्होंने नेतृत्व किया है। Chandrayaan 3 मिशन का नेतृत्व सी रितु करिधल द्वारा किया गया है। इनका जन्म 1975 में लखनऊ में हुआ है। रितु करिधल मिशन Chandrayaan 2 की निदेशक रही हैं। अगला क्वेश्चन करते हैं, Chandrayaan 3 मिशन के निदेशक कौन हैं? इस क्वेश्चन को भी एग्जाम के लिए आप डबल स्टार मार्क कर लीजिए। सही आंसर होगा ऑप्शन डी मोहन कुमार। मोहन कुमार जो हैं ये Chandrayaan 3 मिशन के निदेशक हैं। डिटेल में क्वेश्चन को समझते हैं। मिशन निदेशक मैंने आपको बताया एस मोहन कुमार है। एसोसिएट मिशन निदेशक हैं जी नारायणन। परियोजना निदेशक हैं पी वीर मुथुवेल और वाहन निदेशक हैं बीजू सी थॉमस। अगला क्वेश्चन, Chandrayaan 3 मिशन लॉन्च करने में कुल कितना खर्च आया है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी 615 करोड़। याद रखना है आप सभी को 615 करोड़ रुपए की लागत आई है Chandrayaan 3 मिशन में। डिटेल में समझते हैं। मैंने आपको बताया Chandrayaan 3 में 615 करोड़ की लागत आई है। वहीं अगर हम बात करें चंद्रयान 1 मिशन की, ठीक है, जो सबसे पहला भारत का चंद्रमा मिशन था, इसमें 386 करोड़ खर्च आए थे और Chandrayaan 2 में 978 करोड़ रुपए का खर्च आया था और Chandrayaan 3 में 615 करोड़ का। फ्रेंड्स, आपको क्वेश्चन का लेवल देख के पता लग रहा होना कि सभी क्वेश्चन जो हैं एग्जाम ओरिएंटेड हैं। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो फ्रेंड्स, हर exam में ना इस टॉपिक से क्वेश्चन आएगा और ये आप सभी के लिए मास्टर वीडियो है। मतलब अगर आप ये पूरा वीडियो देख लेते हो ना, एक भी क्वेश्चन आपका छूटेगा नहीं एग्जाम से पहले, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। इसरो ने Chandrayaan 3 मिशन के कौन से तीन मुख्य उद्देश्य निर्धारित किए हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। चंद्रमा की सतह पर एक सुरक्षित और नरम लैंडिंग का प्रदर्शन, चंद्रमा पर रोवर की घूमने की क्षमताओं का प्रदर्शन, वैज्ञानिक अवलोकनों का प्रदर्शन करना। ये तीन मुख्य उद्देश्य निर्धारित किए हैं इसरो ने Chandrayaan 3 मिशन के लिए।
अगला क्वेश्चन करते हैं, मिशन Chandrayaan 3 भारत का चंद्रमा के लिए कौन सा मिशन होगा? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी तीसरा। मिशन Chandrayaan 3 जो है ये भारत का चंद्रमा के लिए तीसरा मिशन है। पहला मिशन अगर हम बात करें जो कि एग्ज़ाम में ना हर साल रिपीट होता है, तो वो लॉन्च हुआ था 22 अक्टूबर 2008 को, ठीक है। दूसरा चंद्रमा मिशन लॉन्च हुआ था 22 जुलाई 2019 को और तीसरे चंद्रमा मिशन की बात करते हैं 14 जुलाई 2023 को लॉन्च हुआ है। अगला क्वेश्चन, मिशन Chandrayaan 3 की थीम क्या है? सही आंसर होगा option A science of the moon. Science of the moon जो है ये मिशन Chandrayaan 3 की थीम है। अगला क्वेश्चन, मिशन Chandrayaan 3 के लैंडर का क्या नाम रखा गया है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए विक्रम। विक्रम जो है मिशन Chandrayaan 3 के लैंडर का नाम है। अगला क्वेश्चन, मिशन Chandrayaan 3 के रोवर का क्या नाम रखा गया है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी प्रज्ञान। प्रज्ञान जो है मिशन Chandrayaan 3 के रोवर का नाम है, ये आपको याद रखना है। और आपको फ्रेंड्स ये भी बताना चाहता हूँ कि Chandrayaan 2 का जो लैंडर था और रोवर था उसका जो नाम था वही मिशन Chandrayaan 3 के लैंडर और रोवर का नाम है। और अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि जो रोवर है, ठीक है, रोवर में कितने पहिए हैं, तो आपका आंसर होगा रोवर में कुल मिला के हैं छः पहिए, ठीक है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। Next question, rocket women of India के नाम से किसे जाना जाता है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी रितु करिधल। रितु करिधल को रॉकेट वुमेन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। Next question, rocket man of India के नाम से किसे जाना जाता है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए के सिवन। ये फोटो है के सिवन जी की। Next question, moon man of India के नाम से किसे जाना जाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी मैल मयिलसामी अन्नादुरई। मयिलसामी अन्नादुरई को मून मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। Chandrayaan 3 अभियान के परियोजना निदेशक कौन हैं? राइट आंसर होगा option A P Veer Muthuvel. P Veer Muthuvel Chandrayaan 3 अभियान के परियोजना निदेशक हैं। और आपको बताना चाहता हूँ चंद्रयान 1 अभियान जो था इसके परियोजना निदेशक थे मयिलसामी अन्नादुरई और Chandrayaan 2 अभियान के परियोजना निदेशक एम वनीता हैं। अगला क्वेश्चन, मिशन Chandrayaan 3 को किसने लॉन्च किया है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए इसरो। भारत की स्पेस एजेंसी है ISRO, Indian space research organisation का फुल फॉर्म होता है। इसरो ने मिशन Chandrayaan 3 को लॉन्च किया है। बात करें फ्रेंड्स इसरो की, इसरो का फुल फॉर्म मैं आपको बता चुका हूँ, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। स्थापना एग्जाम में पूछा जाता है, 15 अगस्त 1969 को हुई थी। मुख्यालय बेंगलुरु कर्नाटक में है। 2023 में अध्यक्ष हैं एस सोमनाथ और पहले अध्यक्ष थे विक्रम साराभाई।
Chandrayaan 3 में इनमें से क्या नहीं है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी ऑर्बिटर। याद रखना है आपको, Chandrayaan 3 में लैंडर है, रोवर भी है और लेकिन ऑर्बिटर नहीं है। डिटेल से समझते हैं कि ऑर्बिटर क्यों नहीं है। Chandrayaan 2 की बात करते हैं पहले यहाँ पे हम। Chandrayaan 2 में लैंडर, रोवर और ऑर्बिटर था। अब हम बात करते हैं Chandrayaan 3 की, जो कि अभी लॉन्च हुआ है। Chandrayaan 3 के लिए ऑर्बिटर नहीं बनाया गया है। Chandrayaan 2 का ऑर्बिटर पहले से ही ऑर्बिट में मौजूद है, ज़रूरत पड़ने पर इसी का इस्तेमाल किया जाएगा। और Chandrayaan 3 में ऑर्बिटर की बजाय स्वदेशी प्रोपेल्शन मॉड्यूल का इस्तेमाल हुआ है। अगला क्वेश्चन, Chandrayaan 3 की चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफल लैंडिंग के बाद भारत चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुँचने वाला कौन सा देश बन जाएगा? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, भारत पहला देश बन जाएगा। Chandrayaan 3 मिशन में इस्तेमाल हुआ रॉकेट एल वी एम थ्री का कुल वजन कितना है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी उनतालीस सौ किलोग्राम। फ्रेंड्स ये जो वजन है यह है लगभग उनतालीस सौ किलोग्राम। कैसे है वो आपको बता देता हूँ। प्रपोल्शन मॉड्यूल इक्कीस सौ अड़तालीस किलोग्राम, लैंडर मॉड्यूल सत्रह सौ बावन किलोग्राम, रोवर 26 किलोग्राम। जब फ्रेंड्स आप तीनों को ऐड करते हो तो जो हमारे पास वैल्यू आती है फ्रेंड्स ये बनता है उनतालीस सौ छब्बीस किलोग्राम, मतलब हम इसको लिखेंगे राउंड फिगर में उनतालीस सौ किलोग्राम। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करवाने से पहले आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है कि सबसे पहली बात तो ये कि अगर आपने Current Affairs पढ़ना है उसके लिए हमारा अलग से चैनल है Current Affairs बाय रवि। इस यूट्यूब चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और इसी के साथ हमारी जो पेड पीडीएफ की वेबसाइट है W W W dot Ravi books P D F dot com, Ravi books P D F dot com, इसको आप अपने इसको आप वेबसाइट पर सर्च करिए। यहाँ पे आपको Ravi Sir की जो Current Affairs की पीडीएफ है और साथ में ही जीके की पीडीएफ है वो यहाँ पे आपको मिल जाती है। आपके Ravi Sir ने बेस्ट कंटेंट रखा है अपनी पीडीएफ्स में। कम टाइम में आप किसी भी exam की तैयारी कर सकते हो हमारी पीडीएफ से। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव क्षेत्र की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग कौन करेगा? सही आंसर है इसका option B Vikram lander. Vikram lander ने फ्रेंड्स विक्रम लैंडर को सॉफ्ट लैंडिंग करनी है चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोपेल्शन मॉड्यूल में चंद्रमा की ऑर्बिट से पृथ्वी के स्पेक्ट्रल उत्सर्जन और ध्रुवीय मीट्रिक माप का अध्ययन करने के लिए कौन सा उपकरण लगा है? फ्रेंड्स ये क्वेश्चन exam के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये हाई लेवल का क्वेश्चन है। सही आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन ए शेप। शेप जो उपकरण है फ्रेंड्स ये लगा है। शेप का फुल फॉर्म है spectro polarimetry of habitable planetary earth. Next question, lander payload में तापीय चालकता और तापमान को मापने के लिए कौन सा उपकरण लगा है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी चेस्टी। याद रखना है आपको, चेस्टी उपकरण लगा है। इसका फुल फॉर्म क्या है? Chandra surface thermophysical experiment.
अगला क्वेश्चन, लैंडिंग स्थल के आसपास भूकंप गतिविधियों को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग होगा? सही आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन, सही आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी इल्सा। अगर हम बात करें इल्सा की, इसका फुल फॉर्म क्या है? Instrument for lunar seismic activity. फिर जितने भी क्वेश्चन आपको मैं करवाऊंगा ना, अभी चार पांच क्वेश्चन जो करवा रहा हूँ हाई लेवल के, इसमें से एक क्वेश्चन ज़रूर आपके एग्जाम में आएगा, ठीक है। क्वेश्चन अगला है, प्लाज्मा घनत्व और इसकी विविधताओं का अनुमान लगाने के लिए कौन सा यंत्र लगा है? सही आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? Option C L P. Full form देख लेते हैं, इसका फुल फॉर्म है लैंगमुइर प्रोब। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, लैंडर स्थल के आसपास मौलिक संरचना प्राप्त करने के लिए किस यंत्र का प्रयोग होगा? सही आंसर होगा ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों। ए पी एक्स सी जिसका फुल फॉर्म है अल्फा पार्टिकल एक्सरे स्पेक्ट्रोमीटर। दूसरा है लिप्स, इसका फुल फॉर्म है laser induced breakdown spectroscope. Next question, चंद्रमा की शांतिपूर्ण चंद्रमा की शांतिपूर्ण मानव और रोबोटिक खोज के उद्देश्य से किसके नेतृत्व में आर्टेमिस समझौते को शुरू किया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी यूएसए, यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा। आर्टेमिस समझौते का संबंध किससे है? चंद्रमा से। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए तो कि आर्टेमिस समझौते का संबंध किससे है, आप बोलोगे चंद्रमा से है। भारत ने Chandrayaan 3 लॉन्च से पहले वर्ष 2020 में आर्टेमिस समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, Chandrayaan 3 के लिए प्रमुख रॉकेट इंजन का क्या नाम है? सही आंसर होगा option B C E C E twenty cryogenic engine. Exam के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Chandrayaan 3 के लिए जो प्रमुख रॉकेट इंजन है वो है C C E twenty cryogenic engine. Friends, अगला क्वेश्चन करवाने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताना भूल गया कि जो हमारी एप्लीकेशन है ना वो लॉन्च हो चुकी है। अगर आपको इस वीडियो का नोट्स चाहिए या टेस्ट लगाना है या Current Affairs या जीके का टेस्ट लगाना है तो हमारी एप्लीकेशन है Ravi study I Q GK नाम से। इस एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कर लीजिए प्ले स्टोर से। अगला क्वेश्चन, Chandrayaan 3 में कितने मॉड्यूल हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, Chandrayaan 3 में कुल मिला के तीन मॉड्यूल हैं। डिटेल से समझते हैं। Chandrayaan 3 के जो तीन मॉड्यूल हैं उसके बारे में जान लेते हैं। प्रोपल्शन मॉड्यूल यानी कि पीएम शॉर्ट में बोलेंगे, दूसरा है लैंडर मॉड्यूल और तीसरा है रोवर। ये तीन मॉड्यूल हैं Chandrayaan 3 के। सबसे पहले हम बात करेंगे प्रोपल्शन मॉड्यूल की। अंतरिक्ष मिशन पर जाने वाले यान का ये पहला हिस्सा होता है जिसे प्रोपल्शन मॉड्यूल कहा जाता है, या किसी भी स्पेसशिप को उड़ान भरने में ताकत देता है। बात हुई यहाँ पे प्रोपल्शन मॉड्यूल की। सेकंड है लैंडर मॉड्यूल। Chandrayaan 3 का ये दूसरा और महत्वपूर्ण हिस्सा है, इसी, इसे ही चंद्रमा पर उतारा जाएगा। रोवर को चंद्रमा की सतह तक सही तरीके से पहुंचाने की जिम्मेदारी इसी की होती है। अब थर्ड नंबर पे कौन है? रोवर। चंद्रयान का ये तीसरा हिस्सा है रोवर, जो लैंडर के जरिए चंद्रमा की सतह पर उतरेगा और फिर मूवमेंट का जानकारी जुटाकर धरती पर भेजेगा।
अगला क्वेश्चन, Chandrayaan 3 के लैंडर में कितने थ्रॉटल सक्षम इंजन हैं? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी चार। वर्तमान में इसरो के अध्यक्ष का क्या नाम है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का option A S Somanath. S Somanath जो हैं ये वर्तमान में यानी कि 2023 में इसरो के अध्यक्ष हैं। अगला क्वेश्चन, चंद्रयान वन मिशन को कब लॉन्च किया गया था? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी 22 अक्टूबर 2008 को चंद्रयान वन मिशन को लॉन्च किया गया था। चंद्रयान वन को किस रॉकेट से लॉन्च किया गया था? तो आपका आंसर होगा P S L V XL C eleven. और नेक्स्ट है, चंद्रयान वन के लॉन्चिंग के समय इसरो के अध्यक्ष कौन थे? जी माधवन, ये भी आपने याद रखना है। और नेक्स्ट है हमारा, जो कि एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था चंद्रयान वन से ही जुड़ा हुआ, किस चंद्रयान मिशन में चंद्रमा पर पानी के अणुओं के प्रमाण मिले मिले थे? सही आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? Chandrayaan one mission. Next question करते हैं, चंद्रयान टू मिशन को कब लॉन्च किया गया था? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए 22 जुलाई 2019। 22 जुलाई 2019 को चंद्रयान टू मिशन को लॉन्च किया गया था। डिटेल में समझते हैं चंद्रयान टू से जुड़ी सभी जानकारी। चंद्रयान द्वितीय मिशन 22 जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया था। इसे सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया गया था। वहीं अगर हम बात करें चंद्रयान मिशन टू के लैंडर का क्या नाम था? विक्रम। चंद्रयान टू के रोवर का क्या नाम था? प्रज्ञान। और आपको बताना चाहता हूँ कि चंद्रयान टू जो चंद्रयान टू लैंडर द्वारा चंद्रमा की सतह के पास पहुंचने के लिए कुल कितना समय लगा था? 48 दिन। मतलब ये 2.1 किलोमीटर पहले की बात हो रही है, क्योंकि क्योंकि 2.1 किलोमीटर पहले ही ना फिर इसका ना संपर्क टूट गया था चंद्रयान टू का और ये फेल हो गया था। नेक्स्ट है, चंद्रयान टू मिशन में स्थापित प्रज्ञान रोवर में कितने पहिए थे? छः। चंद्रयान टू अभियान को भारत की शक्तिशाली रॉकेट से लॉन्च किया गया था, G S L V mark three. Next है नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत ने पहला रॉकेट कब लॉन्च किया था? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी 21 नवंबर 1963 को भारत ने पहला रॉकेट लॉन्च किया था। चंद्रयान थ्री मिशन की लॉन्च के समय भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस देश की यात्रा पर थे? सही आंसर होगा ऑप्शन डी फ्रांस देश की यात्रा पर। अब फ्रेंड्स हम ना चंद्रमा से जुड़े हुए सभी क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन है हमारा, चंद्रमा से परावर्तित रोशनी पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लेती है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी 1.28 सेकेंड, ठीक है, या फिर आप बोल सकते हैं 1.30 सेकेंड।
और फ्रेंड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं आपको वन लाइनर के फॉर्मेट में मैं करवा देता हूँ। चंद्रमा का व्यास कितना है? Three four seven, three four seven five kilometre. चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी की अपेक्षा कितना है? एक बटे छः। चंद्रमा पृथ्वी से कितनी दूर है? तीन लाख चौरासी हज़ार चार सौ किलोमीटर। सबसे पहला चंद्रमा के धरातल पर उतरा मानव अंतरिक्ष यान कौन सा था? अपोलो 11। नासा ने भेजा था 1969 में। सबसे पहला मानव रहित अंतरिक्ष यान चंद्रमा के धरातल पर कब उतरा था? 1966 में। नेक्स्ट है हमारा, हम चंद्रमा के धरातल का कितने प्रतिशत भाग देख सकते हैं? 59%। चंद्रमा पर कदम रखने वाला पहला व्यक्ति कौन था? नील आर्मस्ट्रॉन्ग। चंद्रमा किसका प्राकृतिक उपग्रह है? पृथ्वी का। चंद्रमा के अध्ययन को क्या कहते हैं? सेलेनोलॉजी कहा जाता है। फ्रेंड्स ये वीडियो कंप्लीट हो चुकी है। अब दो क्वेश्चन का टेस्ट है आप सभी के लिए। दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। तो पहला क्वेश्चन है आप सभी के लिए, Chandrayaan 3 को कहाँ पर लैंड करना है? चार ऑप्शन है आप सभी के पास। दूसरा क्वेश्चन है, Chandrayaan 3 को किस रॉकेट से लॉन्च किया गया है? चार ऑप्शन है आपके पास। आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आई होगी। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है। और फ्रेंड्स ये हमारी है पेड पीडीएफ की website W W W dot Ravi books P D F dot com. Friends यहाँ पे जो हमारी जीके की पीडीएफ है Ravi Sir की प्लस current affairs की पीडीएफ है, यहाँ से आप बाई करके अपने exam की तैयारी को बहुत मजबूत बना सकते हो। और फ्रेंड्स इस टाइम जो हमारी जीके की ग्यारह हज़ार क्वेश्चन वाली पीडीएफ है, पच्चीस हज़ार क्वेश्चन वाली पीडीएफ है, वो ट्रेंडिंग चल रही है। मतलब 95% से ज़्यादा क्वेश्चन डायरेक्टली इस पीडीएफ से पूछे जाते हैं। साथ में हमारी जो current affairs की पीडीएफ है जनवरी 2023 से अब तक की, वो भी लॉन्च हो गई है, वो भी आपको यहीं पे मिल जाएगी। और इसी के साथ फ्रेंड्स एक और बात आपको बताना चाहता हूँ कि आप हमारी एप्लीकेशन को ज़रूर इंस्टॉल कर लेना। Ravi Study I Q G K नाम से हमारी एप्लीकेशन है, Ravi Study I Q G K नाम से है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो की क्वालिटी कंटेंट पसंद आया होगा। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.